नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। IGIMS में मरीजों को मिलेगी नई सुविधा। Bihar BJP ने 45 जिलाध्यक्षों के नाम का किया ऐलान। राजकीय पक्षी गौरैया को बचाने की मुहिम लाई रंग। उपेंद्र कुशवाहा को वाई प्लस श्रेणी की सुरक्षा मिली। भारत के लिए आज करो या मरो का मुकाबला। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। IGIMS में मरीजों को मिलेगी नई सुविधा। बिहार राज्य के पटना में स्थित IGIMS में मरीजों को और भी अधिक सुविधा मिलने वाली है। बता दें कि अब यहां आने वाले मरीजों को दवाई के लिए कहीं भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अब उन्हें उनके बेड पर ही सभी दवाइयां अस्पताल कर्मियों के द्वारा 15 से 20 मिनट में उपलब्ध करवा दी जाएगी। दरअसल पटना IGIMS में जांच की प्रक्रिया अब पूरी तरह से डिजिटल तरीके से की जाएगी। इसी के तहत मरीजों की परेशानियों को देखते हुए यह नई सुविधा मुहैया कराई जा रही है। बता दें कि IGIMS में जांच की प्रक्रिया पूरी तरह से डिजिटल होने की वजह से अब मरीजों को इलाज संबंधी सभी जानकारी आसानी से उपलब्ध हो सकेगी। इसके अलावा अगर कोई मरीज इमरजेंसी वार्ड में एडमिट है और उसे तुरंत किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है तो ऐसे में उनके लिए कॉल सिस्टम की व्यवस्था भी की जा रही है, जिससे अगर मरीजों को किसी प्रकार की परेशानी होती है तो वह सीधे कॉल कर अपनी परेशानी का हल निकलवा सकते हैं। Bihar BJP ने 45 जिलाध्यक्षों के नाम का किया ऐलान। पार्टी में कार्यकर्ताओं के मनमुटाव को दूर किया जा सके, इसके लिए Bihar BJP की तरफ से बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल के द्वारा लिस्ट जारी कर लोकसभा चुनाव को लेकर सभी जिलों की कार्यकारिणी में बड़ी फेरबदल करते हुए प्रदेश के सभी 45 सांगठनिक जिलों के लिए नए जिलाध्यक्ष की नियुक्ति कर दी गई है। बता दें कि जारी किए गए इस लिस्ट के अनुसार पटना ग्रामीण की जिम्मेदारी धर्मेंद्र कुमार को दी गई है। बाढ़ की जिम्मेदारी अरुण कुमार, गया प्रेम प्रकाश चिंटू, अरवल धर्मेंद्र तिवारी, जहानाबाद अजय देव, भागलपुर संतोष साहा, बांका ब्रजेश मिश्र, नवगछिया मुक्तिनाथ सिंह निषाद समेत कई नाम शामिल हैं। अभिनेता निर्देशक Satish Kaushik का हुआ निधन। बॉलीवुड के मशहूर अभिनेता और डायरेक्टर Satish Kaushik ने छियासठ साल की उम्र में आज यानी कि गुरुवार को दुनिया को अलविदा कह दिया है। बता दें कि इस बात की जानकारी बॉलीवुड एक्टर अनुपम खेर के द्वारा ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है, जानता हूँ मृत्यु ही इस दुनिया का अंतिम सच है, पर यह बात मैं जीते जी कभी अपने जिगरी दोस्त Satish Kaushik के बारे में लिखूंगा, यह मैंने सपने में भी नहीं सोचा था। 45 साल की दोस्ती पर ऐसे अचानक पुनर्विराम। Life will never be same without you Satish. Om Shanti. बता दें कि Satish Kaushik की मृत्यु दिल का दौरा पड़ने से हुई है। इस बारे में अनुपम खेर के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Satish Kaushik दिल्ली में अपने दोस्त के घर पर थे जब उन्होंने बेचैनी होने की शिकायत की थी, लेकिन जब तक उन्हें अस्पताल ले जाया गया रास्ते में उन्हें दिल का दौरा पड़ा और उनकी मृत्यु हो गई।
बारिश की दस्तक ने किसानों की बढ़ाई चिंता। बीते दिन होली के त्योहार में मौसम का मिजाज कुछ बदला सा नजर आया। बता दें कि मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बिहार में बारिश की संभावना जताई जा रही है। इस दौरान पश्चिमी या पश्चिमी हवा चलने की भी आशंका है, जिस वजह से ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि तेज हवा चलने से किसानों के फसलों को नुकसान पहुंच सकता है। ऐसे में बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के ग्रामीण कृषि मौसम सेवा के नोडल पदाधिकारी डॉक्टर सुनील कुमार के द्वारा विशेष जानकारी देते हुए कहा गया है कि तेज हवा के दौरान किसान सिंचाई का कार्य न करे और साथ ही किसी प्रकार का छिड़काव भी उस दौरान न करे। इसके साथ उन्होंने यह भी बताया है कि बारिश से पहले ही किसान खेतों से जल निकासी का उपाय कर ले ताकि फसलों को पानी से बचाया जा सके। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इस बार मानसून समय से पहले एक्टिव हो गया है, जिस जिस वजह से मार्च में सामान्य से अधिक गर्मी के होने की संभावना है। Lalita devi ने तैयार किया lemongrass का साबुन। बिहार के गया जिले के मानपुर प्रखंड अंतर्गत गौरछनी मोहल्ले की रहने वाली Lalita devi के द्वारा lemongrass का साबुन तैयार किया गया है। बता दें कि साबुन पूरी तरह प्राकृतिक और केमिकल फ्री है। मालूम हो कि साबुन का इस्तेमाल करने से लोगों के त्वचा पर किसी प्रकार की कोई हानि नहीं पहुंचेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह वही Lalita devi है जिन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की समाधान यात्रा के दौरान नीतीश कुमार को lemongrass की चाय पिलाई थी। अपने द्वारा निर्माण किए गए इस lemongrass साबुन को लेकर Lalita devi का कहना है कि साबुन पूरी तरह से प्राकृतिक है और स्किन के लिए काफी फायदेमंद भी है। उन्होंने कहा कि साबुन में किसी भी प्रकार का केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। वहीं lemongrass से साबुन को बड़े पैमाने पर उत्पादन शुरू किया गया है और फिलहाल वह lemongrass से विभिन्न प्रोडक्ट बनाने की कोशिश कर रही हैं। मगध विश्वविद्यालय पर चार दशमलव छह आठ करोड़ का बकाया। नगर परिषद बोधगया के द्वारा नोटिस जारी कर यह बताया गया है कि बिहार के प्रसिद्ध मगध विश्वविद्यालय पर होल्डिंग टैक्स को लेकर सबसे ज्यादा बकाया है। बता दें कि जारी की गई नोटिस के अनुसार मगध विश्वविद्यालय के होल्डिंग टैक्स का बकाया चार दशमलव छह आठ करोड़ रुपए है, जिनका भुगतान उन्हें इकतीस मार्च दो हजार तेईस तक कर देना है। बता दें कि यह नोटिस मगध विश्वविद्यालय में नए कुलपति के आने के बाद उनसे अपेक्षा रखते हुए भेजी गई है कि वे समय रहते हुए इस राशि का भुगतान कर देंगे। मालूम हो कि मगध विश्वविद्यालय के अलावा विभिन्न होटलों, गेस्ट हाउस, बौद्ध मठों के पास भी करोड़ों रुपए का होल्डिंग टैक्स बकाया है, जिसकी वसूली अब बोधगया नगर परिषद के द्वारा की जाएगी। बता दें कि इस बात की जानकारी बोधगया नगर परिषद के कार्यपालक पदाधिकारी संतोष कुमार रजक के द्वारा दी गई है। Katihar में Krishi Vigyan Kendra ने button mushroom किया तैयार। बिहार के Katihar के किसानों को अन्य मशरूम के साथ button mushroom का भी उत्पादन करने का अवसर मिल सके, उसको देखते हुए Katihar में Krishi Vigyan Kendra ने button mushroom किया तैयार। बिहार के Katihar के किसानों को अन्य मशरूम के साथ button mushroom का भी उत्पादन करने का अवसर मिले, उसको देखते हुए Katihar में Krishi Vigyan Kendra के द्वारा button mushroom को तैयार किया गया है। बता दें कि पिछले कुछ समय से button mushroom के उत्पादन करने की प्रक्रिया Krishi Vigyan Kendra के प्रधान वैज्ञानिक डॉक्टर रीता सिंह के नेतृत्व में जारी थी। मालूम हो कि Krishi Vigyan Kendra में button mushroom का उत्पादन निर्धारित प्रक्रिया के तहत की गई है। डॉक्टर रीता सिंह के अनुसार button mushroom का उत्पादन मुख्य रूप से अक्टूबर से फरवरी तक में किया जाता है। वहीं अन्य मशरूम की तुलना में इसकी डिमांड काफी अधिक होती है। वहीं Katihar में भी button mushroom के उत्पादन होने से यहाँ के किसानों को काफी लाभ मिलेगा।
राजकीय पक्षी गौरैया को बचाने की मुहिम लाई रंग। बिहार के राजकीय पक्षी गौरैया धीरे धीरे अपना अस्तित्व खोते जा रही है। ऐसे में अब गौरैया को बचाने की मुहिम रंग लाई है। बता दें कि बिहार शरीफ प्रखंड इलाके में बसा एक गांव तेतरावा है, जहां वर्ष 2010 से गौरैया पक्षी के संरक्षण का काम किया जा रहा है। बता दें कि संरक्षण के तहत अब तक गौरैया पक्षी की संख्या 10 से बढ़कर 1500 के पार हो गई है। मालूम हो कि यह कार्य गौरैया विहग फाउंडेशन के संस्थापक निदेशक राजीव रंजन पांडे के द्वारा काफी संजीदगी पूर्वक की जा रही है। इन दस वर्षों में गौरैया के अलावा कौवा, मैना, सनबर्ड, चूचूही, उल्लू, गोल्डन जैसे अनेक पक्षियों को संरक्षण मिला है और अब इनकी आबादी में भी वृद्धि हो गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज के समय में इन पक्षियों के विलुप्त होने का मुख्य कारण खेतों में रसायन व कीटनाशक का प्रयोग, टावरों से निकलता रेडिएशन, प्राकृतिक आवास में आए दिन कमी, भोजन पानी की कमी, इंसानों द्वारा शिकार, जलवायु परिवर्तन और लोगों की जागरूकता में कमी का होना है। पटना में जल्द शुरू होगा कारगिल चौक से कुल्हड़िया कॉम्प्लेक्स के बीच फ्लाईओवर का निर्माण। बिहार की राजधानी पटना में 15 मार्च के बाद से लगभग 422 करोड़ की लागत से कारगिल चौक से एनआईटी के बीच बनने वाले 2.2 किलोमीटर लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर में कारगिल चौक से कुल्हड़िया कॉम्प्लेक्स के बीच निर्माण कार्य शुरू कर दिया जाएगा। बता, बता दें कि इस दौरान किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो, उसको देखते हुए कारगिल चौक से फुलवरिया कॉम्प्लेक्स के बीच सड़क में बैरिकेडिंग भी की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस डबल डेकर फ्लाईओवर के निर्माण होने से जाम की समस्या से लोगों को निजात मिलेगी। मिली जानकारी के अनुसार खजांची रोड से पटना कॉलेज के बीच पाइलिंग का काम अंतिम चरण में है। यह काम खत्म होते ही कारगिल चौक से कुल्हड़िया कॉम्प्लेक्स के बीच फ्लाईओवर निर्माण का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। उपेंद्र कुशवाहा को वाई प्लस श्रेणी की सुरक्षा मिली। राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा को केंद्रीय खुफिया विभाग की अनुशंसा के आधार पर गृह मंत्रालय के द्वारा वाई प्लस श्रेणी की सुरक्षा दी गई है। बता दें कि इन दिनों उपेंद्र कुशवाहा अपनी विरासत बचाओ यात्रा पर निकले हैं। वहीं उन्हें वाई प्लस श्रेणी की सुरक्षा दिए जाने को लेकर उन्होंने केंद्र सरकार को धन्यवाद भी दिया है। मालूम हो कि उपेंद्र कुशवाहा की सुरक्षा बढ़ाए जाने के बाद राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं तेज हो गई है। बता दें कि इससे पहले भी उपेंद्र कुशवाहा को वाई श्रेणी की सुरक्षा दी जा चुकी है। इस वजह से जेडीयू ने लिया नागालैंड इकाई भंग करने का फैसला। जेडीयू प्रवक्ता अभिषेक झा के द्वारा नागालैंड इकाई भंग करने को लेकर सफाई देते हुए कहा गया है कि जेडीयू नीति और सिद्धांत पर चलने वाली पार्टी है। उन्होंने कहा कि हम हर चुनाव मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के चेहरे पर लड़ते हैं, जनता उन पर भरोसा करती है, इसी वजह से हम अन्य राज्यों में चुनाव जीत पाते हैं। नागालैंड में भी यही हुआ। उन्होंने कहा कि नागालैंड के मतदाताओं ने हमारी नीतियों से प्रभावित होकर हमारे एक उम्मीदवार को चुनाव जिताया, लेकिन अब उन्होंने बीजेपी को समर्थन देने का ऐलान कर दिया है, जो हमारी नीति और सिद्धांत के खिलाफ है। इस बाबत राष्ट्रीय नेतृत्व ने यह फैसला किया है कि नागालैंड की प्रदेश इकाई को भंग कर दिया जाए। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार बिहार में महागठबंधन का स्वरूप तैयार कर रहे हैं और देश में विपक्षी एकजुटता लाने का प्रयास कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में इन चीजों के लिए कोई स्थान नहीं है। जल्दी ही हम सभी आगे की रणनीति पर भी विचार कर फैसला लेंगे।
लालू की होली को मिस कर रहे हैं राजद नेता। बीते दिन पूरे देश में होली बड़े ही धूमधाम से मनाई गई। ऐसे में बिहार की राजधानी पटना में भी राजनीतिक गलियारों में जमकर होली मनाई गई, लेकिन फिर भी राजद नेताओं ने लालू की कुर्ता फाड़ होली को मिस किया। बता दें कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव वर्षों तक हुड़दंग और कुर्ता फाड़ होली खेलते रहे हैं। उनके होली में आम लोगों से लेकर खास सभी लोग शामिल होते थे और होली का लुत्फ उठाते थे। वहीं लालू यादव के होली को मिस करते हुए RJD विधायक रणविजय साहू का कहना है कि लालू यादव के बिना होली हम लोगों के लिए अधूरी है, उनकी होली की बात ही निराली है। वहीं राजद मंत्री अनिता देवी का कहना है कि लालू यादव की कमी काफी खलती है, हम लोग भी होली में दो तीन बार लालू जी के साथ शामिल हुए हैं। उन्होंने कहा कि हमें पूरी उम्मीद है कि लालू यादव जल्द से जल्द ठीक होकर वापस पटना लौटेंगे। इसके साथ ही जदयू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुशवाहा का कहना है कि लालू यादव की होली निराली होती थी और भी कई नेता अपने अंदाज में होली खेलते हैं, लेकिन इस बार की सियासी होली सूनी सी रही। गोल्ड का स्मगलिंग करते हुए एयर इंडिया का केबिन क्रू गिरफ्तार। अब तक आपने तस्करों द्वारा कई तरह से सोने की तस्करी करने की खबर सुनी होगी, लेकिन ताजा मामला कुछ ऐसा है जहां एयर इंडिया के केबिन क्रू के द्वारा सोना अपनी हाथों में लपेट कर स्मगलिंग करने की कोशिश की जा रही थी। बता दें कि इस केबिन क्रू की गिरफ्तारी केरल में कस्टम विभाग की एक टीम के द्वारा कोच्चि हवाई अड्डे पर की गई। गिरफ्तार किए गए युवक की पहचान वायनाड के मूल निवासी सफी के रूप में की गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार कस्टम विभाग के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर केबिन क्रू सफी को एक किलो चार सौ सत्तासी ग्राम सोने के साथ गिरफ्तार किया गया है। फिलहाल इस मामले को लेकर केबिन क्रू से पूछताछ की जा रही है। भारत के लिए आज करो या मरो का मुकाबला। आज भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का चार मैचों की सीरीज का चौथा और अंतिम टेस्ट मैच खेला जाना है। बता दें कि यह मैच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। मालूम हो कि भारतीय टीम ऑस्ट्रेलिया से टेस्ट मैच की सीरीज में दो एक से आगे है। ऐसे में आज का यह मुकाबला भारत के लिए निर्णायक मुकाबला होगा। अगर भारत वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में लगातार दूसरी बार पहुंचना चाहती है तो आज का मुकाबला उन्हें किसी भी हाल में अपने नाम करना होगा। अगर पिच की बात करें तो ऐसा माना जा रहा है कि यह पिच स्पिनरों को काफी मदद पहुंचाएगी। ऐसे में अगर स्पिनरों को मदद मिलती है तो ऑस्ट्रेलिया के लिए यह मैच जीतना काफी मुश्किल हो सकता है। जानिए आज बिहार में क्या है petrol diesel के रेट। बिहार में आज यानी गुरुवार को petrol diesel के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज petrol एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में petrol एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में petrol का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां petrol एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद नौशद राजा, सदुल्लाह पलवी, कौशलेंद्र कुमार सन्हा, शंकर मुखिया, मोहम्मद सजीर हुसैन, कपिल कुमार, रविशंकर, मंगिता भारती, संजीत कुमार सुमन, कमलेश शर्मा, अनवर करीम खान, मुटुर रंगीला। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज आपके क्षेत्र में होली के बाद कैसा माहौल है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।